कर दोस्तों यहां देखो कि अधर जगा पुरा पानी पनी हो गया इधर भी पुरा पानी भर गया दोस्तों होप आप सभी लोग अच्छे होंगे दोस्तों आज जो वेदर तो आप देखी रहे हो कि कि अच्छा है और अभी चानी है शुल जानेका सहर तो सुल चलता हूं शुल जाने के बाद आप से मेदर ओं और उससे पहले आप लोग देखिए की कल संडे था और कल का जो दिन था वो कैसा भार आंकर था कल जो था बहुत भार उा था कल बिजली यहां पे बहुत मतलब तंडर स्टरॉम तो उस जगह को बोलते हैं तीन हुती और बहुत ही दुख की बात है कि वहां पर बिजली गिरने के कारण एक मा और बेटी का जो है तुरन देथ हो गया है तो बहुत बुरा लगा सा सुनने के बाद क्यूंकि बहुत खतरनाक जो था थंडर स्टॉम आया था तो मैं आपको वी बार इस दिया है तो दिखाता हूं आपको अभी देखो पूरा पानी पानी भर चुका है यहां पर बी और यह देखो बाहर ज़गा पूरा पानी भर गया है इसना जोर से जो है बिजली कड़की थी देखा आपने अभी सुबे जो है जो सुबे जो है जो सम बहुत अचा था बहुत ज्यादा धूब भी था बहुत गरम भी लग रहा था लेकिन अच्छानक से जो है वेदर कापी चेंज हो गया है कि अच्छानक से बारिस की जो बूंद है वो भी इतने मोटी मोटी आ रहे है अब थोड़े दर के बाद जो है यह पूरा भर जाएगा यह तुरा कि पूरा यह झालोगा है यह पूरा भी minimum को मन थे रुख अब हो पुर्य क्याओ करत को बूंद हो बैस्वार ऊड़ल ओक तो ऐसे हो नहीं दहुत ने है चलने पर दिश के लगशे पाने चालगा तो इस वोड़ी यहां जाओ है absence में क्यान कर पनाद पानी मिदू और इधर जो है हमारा जो पॉंड है ना वो देखिए ये पार देख पार है आपको ये दोनों पार जो है ना ये बांद तूट जाएगा अगर ये और जो से बारिस आएगा तो कि अधर जो है संडे था और अभी 11.30 अधर करने के लिए और अब देखिए कि इसना जो बारिस आ रहा है तो जो विचारे दुकान दा रहे हैं जो कि बजार में बैचते ना सब्जी और लेके उनका क्या हल दित्रा होगा और दोस्तों देखिए ये लास्ट येर का जो तुफान आया था वो उसका भी क्लिप में ने रखा था आपको दिखाने के लिए तो ये देखिए कितना भेंकर जो है तुफान आया था हमारे यहां पर और ऐसा हर साल आपे रहता है और जोस्तों उस दिन धुनु के घर से जस्त आई रहा था में रास्ते में मुझे ये गैरेज मिला यहां आप देख पारे हो कि मेरा जो बसंती है पूजा मम्मी वहां खड़ी है और हम लोग ये गैरेज में घुशा दिये आगे और पीछे जोनों तरफे ना पूरा बड़ तो दूस्तों आपने देखा कि बहुत ही दुख का बात है और क्या हालत बना दिया है तुफान भी आया था इतना खतर्नक था एक्चुली वीडियो जो था थोड़ सा मिक्सिंग था मतलब इधर हो एक घंटा पहले का एक घंटा बात का था लेकिन मैं बस आपको वीडियो क मैं बसे जरीव से बस दीखाना चाहता हूं कि हमारे यहां का जो हालत क्या था कल तो चलो आज का दिन कुछ मेरा फ्लिपकारण से जो ग्रोशरी मेरे मने बंगाया था वह कल का दिन गया बहुत lobgende कर सकते हैं जो प्रोट आ जो है अज एज फिरिपकारण से ग्रोशरी मैं थ तो अब यह वीजो है ऑनलाइन से कुछ समन मंगाया था यह तेल आ गया है इदर में कच्छी घनी तेल उसके बाद यह आटा यह आपका आशिराद भी तो मल्टी ग्रेन वाला है और यह लिया है रेसिन इसके बाद यह लिया है कुछ मुंग डाल और्गनिक वाला और यहां प तो मैं आपको बता देता हूं यहां पे जो प्राइस है जो जान मतलब सबसे जादा आपको चाहिए होता है तेल का ज़रत होता है तो तो तेल जो है 137 पर लीटर पड़ा है यह प्रॉक्स जो 685 का जो यह है 5 लिटर में 685 और इसका MRP अभी तेल का दाम थोड़ा कम हो गया है ठीक है आप लोग को पता निए तो बता देता हूं तो यह है 875 MRP और यह मिला है हमें 685 में तो कफी अच्छा है और यह जो मल्टी ग्रेन आटा है यह भी आपका 342 करके है 342 MRP है इसका लेकिन मिला है 287 में तो देखो आसिरवाद आडा आप लोग खाते हो हम अगर तो यह अशिरवाद कई आए लेकिन मल्टी ग्रेन है तो अगर लेना चाहते हो तो आप लोग ले सकते हो बहुत कम सस्ता में बहुत सस्ता में मिल जाता है ओनलाइन में एक्चली तो फिलिपकार्ट से वागे ऐसा यह ग्रोसरी आइट्म है दोस्तों अभी रात के बद चुके स अधाने के लिए और साथ ही वेकेशन में प्लान कर रहे हैं कि कहीं जाने का तो इसके लिए भी मैंने थोड़ा से शॉपिंग कर लिया है और मैंने कुछ यहां पर यह पैंट लिया है कुछ टीशिट लिया है और उसके बाद जो है समर वेकेशन हमारा जुलाई से प्लान तो किया है मैंने ऐसे कुछ जुलाई में जाने का तो देखते हैं कि क्या होता है तो आपको चैनल पर जूटे रहिएगा आपको अच्छे अच्छे कॉंटेंट जो है मैं जरूर लाने के कोचिस करूंगा और दूस्तों अभी हमने खाना खालिया है और पाही को पुराने वीडियो से फिर वह सब दिखा रहा था जो और इंवारोमेंट में हो रहा हो गयरा तो कल से जो है डेली ब्लोक्स आपको मिलेगा तो आज के लिए बाई गुड़नाइट